हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। सो कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। सो गाइज आज है संडे और अभी शाम का टाइम हो रखा है और आप लोगों में से कौन-कौन संडे को शॉप ओपन करता है और कौन-कौन बंद करे रहता है, कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि ना बहुत सारे लोग सोचते हैं कि संडे को शॉप नहीं खोले, उस दिन रेस्ट करे करके। लेकिन मैंने जब से अब दो साल होने वाला है मेरी शॉप को, लेकिन जब से शॉप ओपन हुई है तब से सिर्फ एक आध एक या दो संडे ऐसा हुआ होगा कि हमने शॉप बंद करी होगी वो दिन के अलावा। और हम ना पर डे शॉप ओपन करते हैं। और आप लोग को भी मैं बता दूं, जिन जिन लोग की नई नई शॉप है, आप ना हर रोज़ शॉप ओपन कीजिए। संडे को भी ना बहुत सारे कस्टमर आते हैं, जैसे संडे को रेस्ट रहता है तो बहुत सारे लोग ना संडे को सामान लेने आते हैं, तो आप संडे को शॉप ज़रूर ओपन कीजिए। भले ही आप सुबह लेट आइए, जैसे दस ग्यारह या बारह बजे तक आओ और शाम को सात आठ बजे घर को चले जाओ, कम घंटे आओ, पाँच छः घंटे ही बैठो, अगर छः मतलब पाँच छः बजे भी घर को जा सकते हो आप लोग, कम घंटे ही बैठो, लेकिन संडे को शॉप ज़रूर ओपन करनी चाहिए। क्योंकि मैंने देखा है संडे को ना ज़्यादा कस्टमर आते हैं, क्योंकि सारे लोग सुबह से आराम से उठते हैं, खाना पीना खा के ना दिन के टाइम पे घूमने निकलते हैं, तो उस दिन भी अच्छी खासी सेलिंग हो जाती है। तो आप लोग भी संडे को शॉप ज़रूर ओपन कीजिए। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए। तो चलते हैं फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज ना मैं कुछ भी दुकान का सामान भी नहीं दिखाने वाली हूँ और ना ही मैं कोई shoppingvlog बना रही हूँ। तो आज का ब्लॉग होने वाला है कुछ बहुत ज़्यादा खास। तो मेरी एक सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम भगवती कुमारी है, उन्होंने मुझे कल कमेंट किया था, मैंने उनके कमेंट का अभी तक रिप्लाई नहीं दिया है, तो मैंने सोचा वीडियो के थ्रू ही उन्हें रिप्लाई दे दूं करके। तो क्योंकि ना हाँ, कमेंट मतलब मैसेज में हम इतना कमेंट में ना हम इतना ज़्यादा डीपली समझा नहीं सकते हैं, तो मैंने सोचा वीडियो ही बना लेती हूँ करके। तो उनका मैसेज आया था कि मेरी शॉप को, मेरी शॉप मार्च 2023 में खुली थी, तो मेरी शॉप को एक साल होने वाला है और मेरी शॉप ना अच्छी नहीं चल पा रही है। मेरी पर डे की सिर्फ 200 या 300 सेल होती है और इससे ज़्यादा नहीं हो पा रही है। और मैं और मेरे हस्बैंड ऐसा सोच रहे हैं कि हम शॉप को बंद कर दें करके। तो क्या करें, आप कुछ बताओ या हम कहीं लोकेशन चेंज कर लें, तो क्या कर सक मतलब कुछ सुझाव दो करके। तो मैंने आज का ब्लॉग उन्हीं के लिए बना रखा है। और भी बहुत सारे सब्सक्राइबरों का मैं कमेंट आता है कि हमारी शॉप नहीं चल पा रही है, क्या करें करके। आज का ब्लॉग उन सभी लोग के लिए है जिन लोग की शॉप नहीं चल पा रही है, काफ़ी टाइम हो गया है, साल हो गया है, तो वो क्या करें करके। तो गाइज़ एक बात तो मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं, मैंने आप लोग की शॉप की लोकेशन भी नहीं देखी है, आपका एरिया वगैरह कुछ भी नहीं देखा है, तो मैं अपने अंदाजे से सब कुछ जो भी बता रही हूँ सारा कुछ अपने अंदाजे से आप लोग को बता रही हूँ। तो इसमें से अगर आप लोग के पास आप लोग के यहाँ कुछ भी कमी है तो आप उसे ना सुधार सकते हो। तो सबसे पहले तो आपकी शॉप नहीं चलने का सबसे बड़ा कारण हो सकता है आपकी शॉप की लोकेशन। तो अगर आपकी शॉप आपको पता होगा कि आपकी शॉप की लोकेशन कैसी है करके। अगर आपको लगता है कि हमारी शॉप की लोकेशन सही नहीं है, बहुत बार क्या होता है ना, हम जहाँ पे शॉप खोलने की सोचते हैं वहाँ पर हमें मिल नहीं पाती है वैसी जगह पे, और हम कहीं आइट साइड खोल लेते हैं तो तब भी शॉप नहीं चल पाती, क्योंकि लोग का आना जाना नहीं रहता है। हम ऐसे ही खोल लेते हैं कि क्या पता चल जाए करके, तो वहाँ पर ना नहीं चल पाती है। तो ये भी हो सकता है अगर आप लोग की शॉप की लोकेशन अच्छी नहीं है तो शॉप बंद करने से अच्छा मैं आपको ये बता दूँ, क्योंकि ना आप शॉप बंद करने से अच्छा यह है कि आप अपने शॉप की लोकेशन चेंज करके देख लीजिए, कहीं दूसरी जगह शॉप मिल रही है तो आप वहाँ ले लीजिए। और अगर आप लोग की खुद की शॉप है तो जितना भी प्रॉफिट हो रहा है तो आप उसे चलाते रहिए। आपको लग रहा है कि थोड़ी बहुत भी हमारे लिए बच रहा है मेहनत के अकॉर्डिंग तो आप लोग चलाइए, वरना तो और क्या कर सकते हैं। अगर घर ही बहुत, किसी किसी का घर बहुत अंदर होता है, गली मोहल्लों में ऐसे ही खोल देते हैं, दिन का सौ दो सौ रुपये सेल होता है, तो उससे भी क्या ही फ़ायदा होता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, जितना फ़ायदा होता है उससे दुगना नुकसान हो जाता है, तो वो खोल के भी कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं उनके लिए कह रही हूँ जिन लोग की रेंट की शॉप है, क्योंकि क्या होता है ना कि हमें रेंट भी निकालना है, सब कुछ करना है, अगर अच्छी लोकेशन ही नहीं होगी तो हम कहाँ से रेंट निकालेंगे, कहाँ से हम अपना फ़ायदा देखेंगे, क्योंकि मेहनत तो पूरी लगती है, दस बारह घंटे बैठना पड़ता है शॉप में, अगर कुछ फ़ायदा ही नहीं हुआ तो क्या ही क्या ही। और गाइस सेकंड पॉइंट है, आप लोग जब भी शॉप ओपन करते हो तो अपनी शॉप का जो रेट है ना सामान का बिल्कुल रीजनेबल रखिए, कम से कम, मतलब ऐसा होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा आपको लॉस भी नहीं होना चाहिए, मतलब इतना रखो कि दो रुपये अपने को भी मिल जाए और कस्टमर को भी ना ज़्यादा ना लगे। क्योंकि जब हम स्टार्टिंग शॉप खोलते हैं लोग ना नए नए में खाली सामान देखने भी आते हैं, अगर हाँ उन्हें लगता है ना कि दो रुपये भी यहाँ ठीक मिल रहा है तो कस्टमर दोबारा आने की हिम्मत रखते हैं या दोबारा लौट के आते हैं। और अगर उन्हें फर्स्ट टाइम में ये लगा ना कि यार यहाँ तो बहुत महंगा है, दुकान तो खुली है लेकिन ये तो बहुत महंगा बोल रही है, क्योंकि ना कस्टमर के फीडबैक से ही पता चल जाता है, उनके सामान देखने के तरीके से ही पता चल जाता है। जैसे हम उनको रेट बताते हैं ना, कहते हैं यार ये इतने का नहीं, जैसे कुछ कुछ कस्टमर तो होते हैं, खैर उन्हें कितना ही बोल दो वो उन्हें महंगा ही लगता है, लेकिन जो कुछ अच्छे कस्टमर भी आते हैं अगर वो ये बोले ना हाँ ठीक है रेट तो खैर ठीक है आपका, ये बोले तो उसमें ना खुशी होती है कि यार इसका मतलब हमने रेट ठीक ठीक ठाक रखा है करके। आपको बता दूं अपनी शॉप का ना ठीक ठाक रेट रखना बिल्कुल, क्योंकि स्टार्टिंग के ही कस्टमरों से ना कस्टमर वापस आते हैं। जैसे स्टार्टिंग स्टार्टिंग में देखने आते हैं, अगर उन्हें ठीक ठाक लगा तो वो फिर दोबारा आते हैं आपकी शॉप में। अगर आपकी दुकान में जैसे आठ दस कस्टमर आए और उन सभी को ऐसा लगा कि यार दुकान का रेट ना रेट बहुत हाई है, तो वो दस कस्टमर को और बताएंगे यार वहाँ पे दुकान तो खुली है लेकिन ना उसका रेट बहुत हाई है, तो वो तीसरे को बोलते हैं, चौथे को बोलते हैं। तो ऐसे क्या होता है ना कस्टमर टू मतलब आते ही नहीं है शॉप में। तो ये भी सबसे बड़ा कारण होता है। अगर कस्टमर एक आया दूसरे को लाया कि यार वहाँ पर सामान सही मिल रहा है, तीसरे को लाया, मतलब दुकान अच्छी अच्छी तब भी चलती है जैसे हमने कोई हमारे यहाँ कस्टमर है वो दूसरे को भी ला रहा है यार वहाँ पर ठीक सामान मिल रहा है, फिर उसको भी ठीक लग रहा है तो तीसरे को ला रहा है। या कोई कोई ऐसे आते हैं कि यार हमें ना किसी ने भेजा है कि आपके यहाँ अच्छा सामान मिलता है करके, तो तभी जाके शॉप चलती है। थर्ड पॉइंट है कि आप जब भी शॉप खोलो या कोई भी काम करो ना, सबसे ज़्यादा मैटर रखता है आपका बिहेवियर। अगर आपका बिहेवियर अच्छा होगा, जैसे नई नई दुकानें होती हैं, वहाँ पर ना कस्टमर खाली सामान खुलवाते हैं, सारा देखते हैं, रेट पूछते हैं, तो आपको ना बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करना है उन पर। तो उनसे बोलना है कोई बात नहीं, आप देख लो, जब देखोगे तभी तो आप लोग लोगे करके, भले ही वो ना लें, आपको तब भी थैंक यू करके भेज देना है उन्हें, कोई बात नहीं। अगर उन्हें ना सामान अच्छा लगेगा तो दोबारा लेने ज़रूर आएंगे। तो आप आपका ना मेन मतलब बिजनेस में, हर बिजनेस चाहे कुछ भी हो, उसमें ना बिहेवियर मतलब बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर आपका बिहेवियर अच्छा होगा तो कस्टमर आपके यहाँ आएंगे ही आएंगे। और गाइस, शॉप न चलने का एक कारण ये भी हो सकता है कि शॉप में सामान का न होना, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, शॉप ओपन कर लेते हैं और वहाँ पर आधा अधूरा सामान रख लेंगे, मतलब शॉप को ना पूरा मेंटेन नहीं रखते हैं, सारी आइटमें नहीं रखते हैं, तो उससे भी ना शॉप अच्छी नहीं चल पाती है। क्योंकि क्या होता है, एक अच्छी शॉप चलाने के लिए तभी आप लोग ना, एक बात और है, आप लोग बहुत सारे लोग मुझे कहते हो कि एक शॉप मतलब ओपन करने में कितना पैसा लग जाता है करके, तो अच्छी खासी शॉप ओपन करने में दो ढाई लाख रुपए आराम से लग जाता है, वो भी स्टार्ट करने में। उसके बाद तो आप जितना पैसा लगा सकते हो, तो कम से कम इतना पैसा लगता है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, थोड़े बहुत पैसा लगाया और शॉप ओपन कर ली, दो चार आइटम रख लिए, तो समझते हैं कि ऐसे ही शॉप चल जाएगी करके। तो मैं आपको बता दूं, एक अच्छी शॉप चलाने के लिए आप मतलब अगर आप ये सोच के शॉप ओपन कर रहे हो कि हमारी इससे कुछ इनकम हो और हमारी शॉप अच्छी चले, तो आपको ना पूरा सामान रखना पड़ेगा शॉप में, वो भी नॉन ब्रांडेड, ब्रांडेड जो भी है, सारा कुछ सामान रखना पड़ेगा, शॉप को मेंटेन रखना पड़ेगा, और तब जाके ना एक अच्छी शॉप चल पाती है। तो बहुत सारे लोग का शॉप में चलने का एक कारण ये भी हो सकता है, क्योंकि अगर सामान मेंटेन नहीं होगा, सामान पूरा वैरायटी नहीं होगी ना, तो क्या होता है, कस्टमर एक आध बार आते हैं, उन्हें जैसे वो दस सामान लेने आए हों और उन्हें ना एक दो सामान ही मिले और आठ सामान के लिए उन्हें कहीं दूसरी जगह जाना पड़े, तो कस्टमर सोचते हैं कि यार यहाँ आके कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ एक सामान मिलता है दूसरा नहीं मिलता है, तो इससे अच्छा वहाँ जाएँ जहाँ ना पूरा सामान मिलता है, तो तब भी कस्टमर दोबारा वापस नहीं आएगा तुम्हारे पास। तो जब भी आप शॉप ओपन करो तो बहुत सोच समझ के करो, थोड़ा पैसा लगा के करो कि मतलब पूरा सामान हम अच्छा खासा रख लें, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। और गाइज़ एक और बात है, और बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, शॉप ओपन कर लेते हैं और बहुत सारा लोकल लोकल सारा सामान लोकल होगा उनकी शॉप पे, कुछ भी मतलब अच्छा सामान नहीं रखते हैं, तो उससे क्या होता है, एक अच्छा कस्टमर शॉप पे चढ़ ही नहीं पाता है। तो उसमें क्या होता है, कस्टमर जैसे तुम्हारी शॉप को देखेंगे ना तो ऐसे सोचते हैं यार यहाँ सब सामान ऐसी है, लोकल्स है, कुछ भी भले ही ब्यूटी प्रोडक्ट ही है, मेकअप प्रोडक्ट है, कुछ भी है ना, वो कंपनी का नाम पूछेंगे, आप बोलोगे नहीं नहीं, मतलब वो कंपनियाँ बताओगे जैसे नॉर्मल सी जो होती हैं। तो जो अच्छे लोग होते हैं वो अच्छी चीज़ें, मैं ये नहीं कहती बहुत हाई फाई रेंज की, जैसे आप सात सात सौ, आठ आठ सौ, हज़ार रुपये के प्रोडक्ट रख लो, तो ऐसा नहीं, लगभग चार पाँच सौ की रेंज तक तो आपको प्रोडक्ट रखनी चाहिए। जैसे ब्यूटी प्रोडक्ट ही होते हैं, आपने पता चला आपने फाउंडेशन ही कोई लेने आया, आपके पास सिर्फ अस्सी नब्बे सौ डेढ़ सौ रुपये तक ही हुआ, तो उससे क्या होता है ना, अच्छा कस्टमर आ ही नहीं पाता है शॉप में। तो आपको मैं बता दूँ, जब भी आप खोलो शॉप तो ब्रांडेड, नॉन ब्रांडेड जो भी है सब सामान अपनी शॉप पे रखे रहो, क्योंकि एक अच्छी शॉप होगी ना तो उस पर कस्टमर अच्छा भी आता है, हल्का भी आता है, मतलब सब टाइप का कस्टमर चढ़ेगा आपकी शॉप पे, जो सस्ते लेने वाले भी आएंगे और महंगे लेने वाले भी आएंगे। तो ये चीज़ें भी ध्यान में रखनी पड़ती हैं। और गाइज एक बात और है, जैसे ना ये कॉलोनी गली मोहल्ले की दुकानें होती हैं तो वहाँ पर कस्टमर क्या सोचते हैं कि एक ही दुकान पर लगभग सारा सामान मिल जाए तो सबसे बेटर है करके। तो अगर आपकी शॉप थोड़ी पुरानी हो जाती है ना तो आप धीरे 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 करके वैरायटी बढ़ाना स्टार्ट करो। तो उससे क्या होता है, जैसे शॉप भरी भरी सी लगती है ना तो कस्टमर सोचते हैं कि यार उन्होंने सामान बढ़ा लिया है और इनकी दुकान में सब सामान मिल जाता है करके। तो धीरे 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 करके जितनी डेली नीड्स की चीज़ें होती हैं, छोटी छोटी चीज़ें जिनमें ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना पड़ता है, तो धीरे धीरे करके वो सारा सामान अपनी शॉप पर रख के, तो उससे कस्टमर के ना, जैसे कस्टमर एक चीज़ लेने आएगा तो वो दस चीज़ें उठा के ले जाएगा, तो उससे भी शॉप अच्छी चलने लगती है। तो गाइज़ यही कुछ बातें हैं और भगवती कुमारी जी से मैं बोलना चाहती हूँ कि आप अपनी शॉप को बंद मत कीजिए, क्योंकि बंद करना सॉल्यूशन नहीं है। आप एक बार जब आपने इतना पैसा लगाया है तो आप एक बार ना लोकेशन चेंज करके देखिए, कहीं दूसरी जगह शॉप ओपन करके देखिए, क्योंकि एक साल जब ओपन कर लिए, एक साल वैसे कोई ज़्यादा टाइम नहीं होता है। और मैं आपको बता दूं कि मेरी शॉप में मैंने आपको बताया भी है बहुत बार, तो स्टार्टिंग में ना ऐसी ही होता है, मतलब साल छः महीना तो शॉप ऐसी ही चलती है। आपको बस मन लगा के बैठे रहना है, पेशेंस बना के रखना है। ऐसा नहीं होता कि लोग हज़ारों का सामान ले जाते हैं। तो मेरी शॉप को भी अब दो साल होने वाले हैं, तब जाके शॉप ना अच्छी खासी चल पाई है। और जैसे आपको ये भी बता दूं, आप मैंने आपको पहले भी बताया है, जब भी आप शॉप ओपन करते हो तो आज छः महीने का किराया अपनी जेब से भरना है और शॉप पे जितनी सेल होती है उसका सामान भरते रहना है। तो जब आप खूब सारा सामान भरते रहोगे ना, तब जाके आपको उसका रिजल्ट मिलेगा एक डेढ़ साल के बाद, तब जाके वो पैसा दिखता है कि कुछ हमने मतलब इतने टाइम मेहनत करके हमने कुछ कमाया है करके। और गाइज आप लोग एक काम और कर सकते हो, जैसे आपकी एरिया में जो सामान नहीं मिलता है आप वो सामान अपनी शॉप पर रख के देखिए, जो जैसे नीड की चीज़ें भी हो कस्टमरों की और वो आपके आसपास नहीं मिलती हो, उसके लिए कस्टमरों को दूर मार्केट में जाना पड़ता है, तो आप एक बार वो सामान रख के देखिए। मतलब ज़्यादा महंगा महंगा भी नहीं होना चाहिए और जिसे कस्टमर मांगते भी हैं और अपनी एरिया में मिलता भी नहीं है, आप वो सामान अपनी शॉप पर रखिए, तो उससे भी आपके शॉप चलने के चांसेस होते हैं। क्योंकि क्या होता है ना, कस्टमर अगर अगल बगल की दुकान में कहीं नहीं मिलेगा तो कस्टमर आपकी दुकान में आएंगे और उससे भी शॉप चल सकती है। तो गाइज़ यही कुछ बातें हैं और जितना भी मुझे आइडिया है वो सारा कुछ मैंने आप लोग को बता दिया है। और आप लोग को मैं फिर भी बताना चाहती हूँ, शॉप बंद करना सॉल्यूशन नहीं है। कोई भी आप लोग हों या मैं हूँ, कोई भी ना एक नई शॉप खोलता है तो ये सोच के खोलता है कि हमारी शॉप अच्छी चलेगी और हम भी मतलब अच्छा पैसा कमाएंगे करके। तो आप शॉप कोई भी बंद मत कीजिए। मैं तो बोलती हूँ ना, जो जो लोग भी कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हो तो बहुत जल्दीबाजी मत कीजिए शॉप बंद करने की, थोड़े टाइम और वेट कर लीजिए, क्या पता कब चलने लग जाए। तो क्या होता है ना, कोई भी काम चलाने में और अपन मतलब कोई भी काम अच्छा खासा चलाने में ना टाइम लगता है हर काम में। तो इसलिए इंसान को थोड़ा बहुत पेशेंस रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि छः महीने साल भर शॉप नहीं चली तो आप तुरंत बंद कर दो। तो किस, कोई भी आप लोग शॉप बंद मत करो, भले ही आप लोकेशन चेंज कर लो, कुछ भी चेंजेस करो अपनी शॉप में। और जो आप ना अपनी कमियाँ खुद तलाशो कि मेरी शॉप नहीं चलने का कारण क्या हो सकता है, क्योंकि थोड़ा बहुत तो इंसान को ना खुद भी आइडिया होता है कि यार ऐसा मेरी शॉप में क्या कमी है या मुझमें क्या कमी है कि मेरी शॉप नहीं चल पा रही है करके। तो अपनी कमियों को तलाशो, लेकिन आप शॉप बंद मत करो। तो यही कुछ बातें थी और यही थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मिलती हूँ कल एक मैं नई वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय, टेक केयर।